है दोस्तों आपका स्वागत है आजकी एक झैडंग विडियो में आजकर इस विडियो में हम बातकरने वाले शामी के नए डिवाइस Redmi Pro 2 के बारे में दोस्तों शामी के आने वाले में आपको 48-megapixel का केमरा देखने हो मिल सकते हैं वो भी we아ड मी सेरीज का है आज की में हम यही बात करेंवाल हैं आखिर यहारा स्मार्फण आपको कब तक देखने उमेलेगा और क्या किए इसका प्राइस होगा इंडिया में यह स्मार्फण आने के उम्मीद है तो जाड़е हैं किसो करते हैं चलिए सब्सक्राइब करने से पहले आपको कak कर देना दोस्तों साथ भी से कर देना थाधा हो गया हम बात कर लेते थे अपने स्मार्टफोन के बारे ने दोस्तों बेसिकली जो शाओमी ने ट्विंटी सिक्स्टीन में 2016 के अंदर एक ने नया स्मार्टफोन लौंच किया था वहाँ पर क्या होता था पहले शाओमी की यही वाले स्मार्टफॉन चलते थे इन्ही स्मार्टफॉन से शाउमे ने सुरुवाद की थी तो वहां पर Redmi Pro वाला स्मार्टफॉन देखने को मिला था लेकिन उस ताम से उस सेरीज को छोड़ गो Xiaomi ने अपने कुछ और स्मार्टफॉन पर ध्यान दिया अलग से सीरीज पे रेडमी 3S प्राइम रेडमी 3S 2S प्राइम 2S ऐसी सीरीज लेकर आई फिर इनको बिकल करके रेडमी 4, नोट 4, 5, नोट 5, 6, 6A, 7A ऐसी सीरीज के ओपर ध्यान दिया बट अभी अभी एक लीक्स एंड मतलब एक खबर निकल कि आई है बहर जिससे यह पता दलता है कि शौमी अपना नया डिवाइस लेकर आने वाली है जो कि रेडमी प्रो का सक्सेसर होगा मतलब कि आपको रेडमी प्रो 2 देखने को मिलेगा और सबसे अच्छी बात यह होगी इस स्मार्टफोन के इंदर आपको 48 मेगा प प्रो के अंदर स्नैप ड्रेगन 636 को अनौश किया था साथ में उसी तरह से फिर से आपको सर्प्राइज देखने को मिलेगा क्योंकि क्वाल कॉम का स्नैप ड्रेगन 675 जो प्रोसेसर है वह 48 मेगा पिक्सल तक के कैमरा को सपोर्ट करता है तो मतलब कि आपको स्मार्टफोन के अंदर वालकॉम स्नैप ड्रेगन 675 वाला प्रोसेसर देखने को मिलेगा और दोस्तों मैं आपको बता दो जो स्नैप ड्रेगन 675 है वह स्नैप ड्रेगन 710 से भी काफी ज्यादा पावरफुल है तो ऐसे में मतलब जबर्दस बात हो गी है स्मार्टफोन के साथ में क्यों फॉक्स होगा क्योंकि लिखाएगर है उसे प्रैस प्रेंज में आता है जो यह जो रेडमी नोट सिक्स प्रो रहे नहीं चल पाए तो ऐसे में Xiaomi को यह वाला smartphone लेकर आना पड़ेगा और कम कीमत में लेकर आना पड़ेगा तो इसको फ़ंट में क тобой खृत करें का मिले हैं यहां पर जो screen to body ratio, काफे ज्यादा होगा, आपको दिखने में काफी अच्छा लेगा और काफी अच्छा लेगा, किलीर्ट तो एकामेरा देखने को मिल सकता है. अगर मैं बात करो back side की, तो back side में आपको dual rear camera says देखने लोंगे 48 MP, उसके साथ में किस तरह से Xiaomi अपने camera को implement करता है वो भी देखने वाली बात रहेगी, लेकिन दोस्थो मैं आपको clear कर दू, 48 MP के camera के साथ में ये पहला डिवाइस नहीं है इससे पहले भी हुआवे ने अपना स्मार्टफोन नौच कर दिया है हुआवे नौवा फॉर जिसके ट्रिपल रियर कैमरास दे गए है और उसका जो में सेंसर वो फोटी एट मेगा पिक्सल का है अब यहां पर शाओमी लेकिन वो थोड़ा सा हाई देखने को मिल जाए और यहां पर डिजाइन काफी बैस्ट होगा सबसे बड़ी बात आपको बता दूँ यह फॉन को चार्जिंग फॉर प्लस को सपोर्ट करता है यहां पर मैं बता दूँ आपको जो अभी फॉर पैंट जीरो को सपोर्ट करते थे जो अभी जो प्रोसेसर आते हैं स्मार्ट फॉन के साथ में क्यों के लेकिन यह वाला पॉसर आपको क्वाल को सपोर्ट करेगा मतलब कि आपका फॉन पंद्रा मिनिट में फिफ्टी परसेंट हो जाएगा और यह मैं बता दूँ आपको बैटरी के उपर भी करता रहता है बैटरी जादा मिलती है त अधर 3300 मेंज की बैटरी शाय से देखने को मिल सकती क्योंकि इतना सपोर्ट देंगे तो बैटरी को सोड़ा सा कम रखेंगे ताकि आपके बैटरी जल्दी से फास्ट हो जाए तो यह भी देखने वाली बात है कि शामी अपने स्मार्ट फॉन के अंदर बैटर को किस तर से हिट स्मार्ट फॉन था यार तो ऐसे में देखने वाली बात यह रहेगी कि आपको रेडमी प्रो टू इंडिया में कब तक देखने को मिलता है तो यहां पर एक्सपेक्टेशन तो ही है शाय से अर्ली 2019 जनवरी के महिने में यह वाला स्मार्ट फॉन आपको चाहिना के न्यूज आती है मैं आपको इस वीडियो के मद्यम से इस चैनल पर ज़रू से शेयर करूंगा अगर आपको इस तरह के स्मार्ट फॉन अच्छे लगते है आपको क्या लगता है कि शाओमी को कैमरा 48 मेगा पिक्सल देना चाहिए क्योंकि ए कैमरा सेंट्रिक स्मार्ट फॉन होने वारा रेड़्वी सेंट्रिक का ये वाला स्मार्ट फॉन क्या शाओमी को स्मार्ट फॉन मतलब 48 मेगा पिक्सल देना चाहिए फिर कम मेगा पिक्सल को बेस्ट परफॉर्मेंस देनी चाहिए कैमरा गें अंदर बताओ यहां कोमेंट सेशन में आपको क्या लगता है इस कैमरा इंप्लीमेंटेशन के बारे में यहां पर मैं इक और इंपर बादा दूं यहां पर शाओमे इन अपने स्मार्टफॉन को लॉंच तो करेगा बट रेडमी स्रीज का स्मार्टफॉन है तो प्राइस उसका बिलक स्मार्टफॉन का प्राइस देखने को मिलेगा उससे नीचे रख तो ही ने सकता और उससे ऊपर तो कितना भी जा सकता है लेकिन बीजार्च उपर नहीं जाएगा और आउट फॉदा बॉक से इसके अंदर कौल को फॉर प्लस का जो चार्जर मिल जाएं यह भी काफी अची स्मार्टफॉन के उमारे में मुझे उम्हीद है कि आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दो अपने दोस्तों के साथ सेर कर दो एंड जैनल को भी कर लेना सबस्क्राइब क्योंकि एसे इनफॉर्मेशन वीडियो में फूचर में भी आपके लिए लिए कर आता रहूंगा सो मिलते नेक्स वीडियो में थैंक्स वूचिंग हावनेस्टी जैन्द